हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। उत्तर प्रदेश ग्राम्य विकास विभाग में additional progam officer की vacancy आई है, तो आप लोग इस vacancy में अप्लाई कैसे कर सकते हैं इसके बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज मिलते रहें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग सेवा योजन की ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस पर आने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको ऊपर ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर दोस्तों आपके सामने लॉगिन पेज आएगा। आप लोग यहाँ पर अपनी यूजर आईडी, पासवर्ड और इस कैप्चा को फिल करके सबमिट पर क्लिक करेंगे। जिन लोगों ने अभी तक सेवा योजन पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं उसके लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है, आपको उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर दोस्तों आप लोग लॉगिन हो जाएंगे। फिर आपको ऊपर ऑप्शन मिलेगा समस्त नौकरियां, आप विवरण देखें पर क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने जॉब सर्च का पेज आ जाएगा। आप लोग यहाँ शैक्षिक योग्यता में इस लिस्ट से परास्नातक को सिलेक्ट करेंगे। फिर आप खोजें पर क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने vacancy की लिस्ट आ जाएगी। आप लोग यहाँ पर इसमें देख सकते हैं कि जिला कासगंज और जिला मथुरा में ग्राम्य विकास विभाग में additional progam officer की vacancy आई है। अगर आप लोग इस vacancy की अधिक डिटेल देखना चाहते हैं तो इसके लिए आपको साइड में ऑप्शन मिलता है रिक्ति विवरण, आप इस पर क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने इस vacancy की पूरी डिटेल ओपन हो जाएगी। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर पद का नाम additional progam officer और साथ में ही विभाग का नाम ग्राम्य विकास विभाग और इस फॉर्म में आवेदन करने की लास्ट डेट आठ अगस्त है और यहाँ पर कुल पदों की संख्या एक है। और यहाँ पर आपसे शैक्षिक योग्यता में पोस्ट ग्रेजुएशन मांगा गया है, जो कि आपके पास किसी भी स्ट्रीम से होना चाहिए। और यहाँ पर दोस्तों इस vacancy में पुरुष, महिला, विकलांग, भूतपूर्व सैनिक, खिलाड़ी सभी लोग आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों जो आपकी सैलरी है वो चौंतीस हजार एक सौ चालीस रुपये प्रति माह आपको मिलने वाली है। साथ में यहाँ पर न्यूनतम आयु बताई गई है जो कि इक्कीस वर्ष और अधिकतम आयु यहाँ पर चालीस वर्ष आपकी हो सकती है। यहाँ पर आपसे कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। और यहाँ पर इसमें बताया गया है कि आरक्षण के नियमों का पालन किया जाएगा। तो दोस्तों अगर आप इस vacancy में आवेदन करना चाहते हैं तो आपको नीचे ऑप्शन मिलता है आवेदन करें, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा आ चुका है एप्लीकेशन सेव्ड सक्सेसफुली। यहाँ पर हमारा इस vacancy में सफलतापूर्वक आवेदन हो चुका है। आप ओके पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को वेट करना है। अगर आप इस vacancy के लिए शॉर्ट लिस्ट होते हैं तो आपको इसकी जानकारी मेल के द्वारा दे दी जाएगी। आपके इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डिटेल भी आपको मेल में मिल जाएगी। आप लोग दिए गए लोकेशन पर जाकर अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और इंटरव्यू देकर इस जॉब को प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग भी उत्तर प्रदेश ग्राम्य विकास विभाग में additional progam officer की vacancy के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है इस वीडियो को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।